कांग्रेस की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही हैं। पार्टी के एक और दिग्गज नेता और पूर्व केंद्रीय मंत्री कपिल सिब्बल ने कांग्रेस से इस्तीफा दे दिया है। खुद कपिल सिब्बल ने बताया कि उन्होंने समाजवादी पार्टी के टिकट से उत्तर प्रदेश से राज्यसभा के लिए नामांकन भरा है। बता दें कि इसी महीने कांग्रेस चिंतन शिविर की शुरुआत के साथ ही पार्टी के एक और बड़े चेहरे रहे सुनील जाखड़ ने भी पार्टी से इस्तीफा दे दिया था। एक तरफ़ कांग्रेस मजबूती से वापसी की तैयारी कर रही है तो दूसरी तरफ़ पार्टी के अनुभवी नेता मतभेदों के चलते पार्टी से किनारा कर रहे हैं। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और पूर्व केंद्रीय मंत्री कपिल सिब्बल ने कांग्रेस पार्टी से त्याग पत्र देने के बाद कहा कि पार्टी से इस्तीफा देने के बाद कांग्रेस के बारे में कुछ भी कहना उचित नहीं होगा। कपिल सिब्बल ने कहा कि 30 से 31 साल कांग्रेस पार्टी से वे जुड़े हुए थे और इस संबंध को तोड़ना आसान नहीं था। कपिल सिब्बल कांग्रेस के नाराज़ धड़ा जी ट्वेंटी थ्री के साथ थे। इस धड़े में कपिल सिब्बल के अलावा शशि थरूर, गुलाम नबी आज़ाद और भूपेंद्र सिंह समेत कई बड़े नेता शामिल हैं। कपिल सिब्बल ने आज कहा कि उन्होंने 16 मई को ही पार्टी को त्यागपत्र भेज दिया था। 25 मई को इस्तीफे की जानकारी कपिल सिब्बल ने तब दी जब उन्होंने समाजवादी पार्टी के टिकट से उत्तर प्रदेश से राज्यसभा के लिए नामांकन भरा। अभी कांग्रेस पार्टी में इस्तीफों की झड़ी लगी हुई है। 14 मई को पंजाब कांग्रेस के दिग्गज नेता सुनील जाखड़ ने और 18 मई को हार्दिक पटेल ने इस्तीफा दे दिया था। कांग्रेस ने 19 मई को उदयपुर में चिंतन शिविर का आयोजन किया था, लेकिन इससे भी कोई ठोस समाधान निकलता नज़र नहीं आ रहा है। उत्तर प्रदेश में 11 राज्यसभा सीटों के लिए चुनाव है। समाजवादी पार्टी तीन उम्मीदवारों का नामांकन करेगी। आपको बता दें कि कपिल सिब्बल कांग्रेस के वरिष्ठ नेताओं में गिने जाते थे। हालाँकि पिछले कुछ वक्त से वे असंतुष्ट नेताओं के समूह के जी ट्वेंटी थ्री का हिस्सा थे, जिन्होंने पार्टी के नेतृत्व और संगठन को पूरी तरह से बदलने का आह्वान किया था। कपिल सिब्बल के कांग्रेस से इस्तीफे के बाद जी ट्वेंटी थ्री के लिए नुकसान माना जा रहा है। कांग्रेस में लंबे समय से बागी सुर बुलंद करने वाले पूर्व केंद्रीय मंत्री कपिल सिब्बल ने पार्टी से इस्तीफा दे दिया है और ये बड़ा झटका कांग्रेस पार्टी को है। अपने इस्तीफे के साथ ही कपिल सिब्बल ने कहा कि संसद में एक स्वतंत्र आवाज़ होना अति आवश्यक है। अगर एक स्वतंत्र आवाज़ बोलती है तो लोग मानेंगे कि ये किसी राजनीतिक दल से नहीं है।